Hello student, welcome to my class. मैं Ajit Singh. तो कैसे हैं आप सब? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं new chapter, chapter number five, acid base and salt, अम्ल, क्षार और लवण। We use in our daily life a large number of substance such as lemon, tamarind, common salt, sugar and vinegar. देखिए, हम सभी अपने दैनिक जीवन में अनेक पदार्थों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे नींबू है, टैमरिंड, इमली, नमक, चीनी और सिरका। Do they have the same taste? क्या इन सब का स्वाद एक जैसा होता है? Let us recall test. चलिए टेस्ट की तरफ ध्यान देते हैं, यानी कि स्वाद की तरफ ध्यान देते हैं। Some edible substance listed in table 5.1। कुछ खाने योग्य पदार्थ टेबल नंबर 5.1 में मेंशन किए गए हैं। If you have not tested any of these, यदि आप इनमें से किसी पदार्थ का आपने अभी तक टेस्ट नहीं किया है तो आपको उनको टेस्ट करना है और जो भी रिजल्ट आएगा उसको फिलअप करना है। लेकिन before doing so you have to follow such instruction, आपको सावधानियाँ ज़रूर बरतनी होगी। देखिए क्वेश्चंस देखते हैं क्या क्या सावधानियाँ। Do not test anything unless asked to do so. आपको किसी भी चीज़ को नहीं टेस्ट करना है जब तक आपसे नहीं कहा जाए, ठीक है। Do not touch anything unless asked to do so. और आपको किसी भी चीज़ को स्पर्श भी नहीं करना है जब तक आपसे ऐसा करने के लिए नहीं कहा जाए, ठीक है। जब आपसे ऐसा करने के लिए कहा जाए तभी आपको ये करना है, जब तक ना कहा जाए ना किसी भी चीज़ को आपको टच करना है और ना ही किसी का स्वाद लेना है, ना ही किसी को टेस्ट करना है, ठीक है। देखिए ये आपके यहाँ टेबल दी गई है, आपको यहाँ पे फिल करना है कि लेमन स्वाद में खट्टा है, मीठा है या कड़वा है, जो भी है वो यहाँ फिल कर देना है। शॉर मीन्स हो गया खट्टा, बिटर मीन्स कड़वा और स्वीट मीन्स मीठा, ठीक है। ऑरेंज जूस के बारे में यहाँ फिल करना, वाइनेगर के बारे में यहाँ फिल करना है, कर्ड के बारे में, दही, टैमरिंड, इमली, शुगर है ही चीनी, कॉमन साल्ट के बारे में आपको लिख रहा है, नमक कैसा होता है स्वाद में, आंवला, बेकिंग सोडा कैसा होता है, ग्रेप्स अंगूर कैसे होंगे, अनराइप मैंगो कच्चे आम और कुकुम्बर ककड़ी। स्वाद में आपको जैसी भी लगे वो यहाँ पे आपको फिल करना है। तो you, you find that some of these substance taste sour. आप पाते हैं कि इनमें से कुछ पदार्थ ऐसे हैं जो खट्टे हैं। सम टेस्ट बिटर, कुछ का टेस्ट कड़वा है, और सम टेस्ट स्वीट, कुछ मीठे हैं। तो इनमें कुछ कैसे हैं, नमकीन भी हैं, टेस्ट साल्टी, नमकीन भी हैं, ठीक है। आई होप आपके समझ में आया होगा। तो फिर स्टार्ट करें आगे।
Acids and base, अम्ल और क्षार। Curd, lemon juice, orange juice and vinegar taste sour. देखिए जी, दही, नींबू का रस, संतरे का रस और वाइनेगर ये स्वाद में खट्टे होते हैं। These substance taste sour because they contain acids. इन सभी पद, ये सभी पदार्थ खट्टे होते हैं क्योंकि इनके अंदर एसिड पाया जाता है। The chemical nature of such substance is acidic. इस तरह के पदार्थों के जो रासायनिक प्रकृति होती है वो एसिडिक होती है, अम्लीय होती है। The word acid comes from the Latin word acier which means sour. Acid शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द एसियर से हुई है, जिसका मतलब होता है खट्टा। The acids in these substance are natural acids. इन सभी पदार्थों में पाए जाने वाले अम्ल को हम प्राकृतिक अम्ल कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ से अगर आपसे पूछा जाए कि what are acids, तो acids are the substance which are sour in taste. वे सभी पदार्थ एसिड्स होते हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं। ठीक है, क्लियर हुई डेफिनेशन। आगे बढ़े, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। आगे बात करते हैं व्हाट अबाउट बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा के बारे में क्या कहना है? Does it also taste sour? क्या इसका टेस्ट भी खट्टा होता है? इफ नॉट, यदि नहीं, व्हाट इज इट्स टेस्ट, तो इसका स्वाद कैसा होगा? Since it does not taste sour, it means that it has no acid in it. यदि, यदि इसमें ये स्वाद में खट्टा नहीं है तो इसके अंदर एसिड नहीं है। It is bitter in taste, ये टेस्ट में कड़वे होते हैं, यानी कि बेकिंग सोडा टेस्ट में कैसा होगा? कड़वा होगा। If you rub its solution between the finger, यदि आप उंगलियों के बीच में इसके सॉल्यूशन को रब करते हैं, इट फील्स सोपी, तो ये आपको सोपी फील कराएँगे, यानी कि साबुन के नेचर के आपको लगेंगे। तो जनरली सबस्टेंस लाइक दीज, इस तरह के जो सबस्टेंस होते हैं which are bitter in taste, जो स्वाद में कड़वे एंड फील सोपी और साबुन की तरह महसूस होते हैं जब हम उनको टच करते हैं, आर नॉन एज बेस, इनको हम बेस के नाम से जानते हैं। ठीक है, इनको बेस कहा जाता है। तो अब आप पता चल गया होगा अब आपको कि बेस किसे कहते हैं। Base are the substance which are bitter in taste and feel soapy on touching.
known as base. ठीक है, चलिए जी आगे बढ़ें। तो the substance, the nature of the substance is said to be basic. तो इस तरह के पदार्थों की जो प्रकृति होगी उसको हम बोलेंगे बेसिक प्रकृति के हैं ये, यानी कि क्षारीय प्रकृति के हैं। आई होप समझ में आ रहा होगा। चलिए तो फिर आगे बढ़ें। If we can not test every substance, how we find its nature. देखिए यदि हम सभी सबस्टेंस को टेस्ट नहीं कर सकते तो किस तरीके से हम उसकी प्रकृति का पता लगाएँ। तो कैसे पता लगाएँ हम उसकी प्रकृति का कि इस सबस्टेंस का नेचर कैसा होगा। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, special type of substance are used to test whether a substance is acidic और बेसिक। इस स्थिति में हम कुछ विशेष प्रकार के पदार्थ का इस्तेमाल करते हैं जिससे हमें पता चलता है कि जो सबस्टेंस है वो उसका नेचर अम्लीय है या क्षारीय है। तो these substance are known as indicator. इस तरह के जो पदार्थ होते हैं उन्हें हम सूचक कहते हैं। तो यहाँ इंडिकेटर से आपको क्या समझ में आ रहा है? इंडिकेटर्स यहाँ डिफाइन कर रहा है the substance which indicate either the substance is acidic और नॉट, एसिडिक और बेसिक। ठीक है, कि जो सबस्टेंस है वो एसिडिक है या बेसिक है, उसका पता लगाने के लिए हम इंडिकेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो देखिए इंडिकेटर कैसे काम करता है। Indicator change their colour when adds to added to a solution containing an acidic और ए बेसिक सबस्टेंस। तो इंडिकेटर्स क्या काम करते हैं, अपने कलर को चेंज कर देते हैं। Indicator change their colour when adding with the solution of acidic and basic substance. जब आप इसको एसिडिक सॉल्यूशन या बेसिक, बेसिक सॉल्यूशन के अंदर डालते हैं तो ये अपना कलर चेंज कर देते हैं। देखिए टर्मरिक है, लिटमस, चाइना रोज, गुड़हल के पीटल्स हैं, यानी गुड़हल की जो पंखुड़ियाँ हैं, ये सब नेचुरली अकरिंग इंडिकेटर्स है, प्रकृति में पाए जाने वाले सूचक हैं। आई होप आपकी क्लियर हुआ होगा। चलिए अगर कोई डाउट है तो बिल्कुल उसको भी क्लियर कर लेते हैं। यहाँ मैं सबसे पहले मैंने बताया आपको एसिड्स, तो acids are the substance which are sour in taste. ठीक है, उसमें आप बता सकते हैं जैसे कि कर्ड है, कर्ड के अंदर एसिड पाया जाएगा, लेमन जूस के अंदर एसिड पाया जाएगा, ऑरेंज के अंदर एसिड पाए जाएंगे। यानी कि वो सभी पदार्थ जिनके स्वाद खट, जो स्वाद में खट्टे होते हैं उनमें एसिड पाया जाता है। ठीक, बात करते हैं अब बेसिक की। तो बेसिक किन्हें कहेंगे? The substance which are bitter in taste and feel soapy on touching known as basic या बेस।
उनको हम बेस कहते हैं, यानी क्षार कहेंगे, जो स्वाद में कड़वे होंगे और हमें कैसा फील कराएंगे, सोपी फील कराएंगे जब हम उसको टच करते हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट हमने देखा यहाँ इंडिकेटर। तो क्या होते हैं indicators? Are the substance which change their colour, जो अपना कलर चेंज कर देते हैं। जब आप उनको अम्लीय सोल्यूशन में डालेंगे यानी कि एसिडिक सोल्यूशन में डालेंगे तो उनका कलर कुछ और होगा, और जब आप उनको बेसिक सोल्यूशन के अंदर डालेंगे तब इनका कलर कुछ और होगा। तो इस तरह से इंडिकेटर हमें पता लगाने में हेल्प करते हैं कि ये सोल्यूशन एसिडिक है या बेसिक है। क्लियर हुआ? चलिए बहुत अच्छी बात है। चलिए डू यू नो देखते हैं, क्या आप जानते हैं? देखिए यहाँ हमें पता चलेगा कौन सा एसिड कौन से पदार्थ में पाया जाता है। जैसे एसिटिक एसिड है, यहाँ एसिड का नाम दिया गया है, किसमें मिलेगा? सिरके में, वाइनेगर में। फॉर्मिक एसिड आपको कहाँ मिलेगा? आंट स्टिंग में, यानी कि, अ, जो चींटी होती है, चींटी के डंक में। सिट्रिक एसिड सिट्रस फ्रूट्स में मिलेगा, जैसे आपका ऑरेंज है, लेमन्स है। लैक्टिक एसिड आपको कहाँ मिलेगा? कर्ड में मिलेगा। ऑक्सैलिक एसिड स्पाइनैक में मिलेगा। एस्कॉर्बिक एसिड जो विटामिन सी है, आंवला और सिट्रस फ्रूट में। टार्ट्रिक एसिड कहाँ मिलेगा? टेमरिंड, ग्रेप्स, अनराइप मैंगोस। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ें। All the acids mention above occurs in nature, ये जितने भी एसिड्स के बारे में हमने ऊपर पढ़ा वो सभी प्रकृति में पाए जाते हैं। अब देखिए कुछ बेस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जैसे नेम ऑफ द बेस, यहाँ नाम दिया गया है कुछ बेस का और किस में पाए जाते हैं वो आपके सामने लिखा हुआ है। यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड किस में पाया जाएगा? लेमन वाटर में। Ammonium hydroxide window cleaner, sodium hydroxide और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सोप में मिल जाएगा आपको, और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड आपको मिल जाएगा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में। आया समझ में? आई होप आपके समझ में आया होगा। चलिए यहाँ पे बूझो कंफ्यूज हैं, देखिए बूझो की बात सुन लेते हैं क्या कह रहे हैं। Can I test all substance to find their taste? क्या हम सभी सबस्टेंस को चखकर बता सकते हैं? जी, क्या हम सभी सबस्टेंस को चख के उनके टेस्ट को बताएं? No. Have you not read the cautions? क्या तुमने सावधानी नहीं पढ़ी? पहेली कह रही है बूझो से, क्या तुमने सावधानी नहीं पढ़ी कि we should not test unknown substance, कि हमें किसी भी अनजान पदार्थ को चखना नहीं है। They could be harm us, ये हमको हार्म कर सकते हैं, हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा। तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। अगर आपका कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। तो टेक केयर बच्चों, thank you, keep watching the video, thank you so much.